हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम डिस्कस करेंगे रिसेंटली AssamBaibhav Award जो है रतन टाटा जी जो है इनको मिला है यहाँ पे। तो AssamBaibhav जो आसाम का Highest Civilian Award है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ जो है AssamSourav और AssamGaurav जो सेकेंड हाईएस्ट और थर्ड हाईएस्ट Civilian Award जो है इसको भी इस बार जो है मेंशन किया गया है। इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसके सिग्निफिकेंस के बारे में डिस्कस करेंगे और यहाँ पे जो है आसाम के कल्चर के साथ भी कुछ कुछ चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए from art and culture point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने AssamBaibhav, याद रखिए AssamBaibhav Award जो है ये रतन टाटा जी को दिया है जनवरी 24, 2022 को। तो ये अवार्ड जो है आसाम के जो गवर्नर है प्रोफेसर जगदीश मुखी जी, जो राज्यपाल है आसाम के, उन्होंने ये अवार्ड उनको दिया है। तो फिलहाल एक्चुअली रतन टाटा जी ने यहाँ पे खुद जो है इस अवार्ड को लिया नहीं ले सके because जो भी कोविड सिचुएशन की वजह से यहाँ पे वो नहीं आ पाए थे। एक उनके रिप्रेजेंटेटिव ने ये अवार्ड जो है कलेक्ट किया था यहाँ पे। तो आसाम के चीफ मिनिस्टर जो है डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा, तो उन्होंने जनवरी 23 को जो है AssamBaibhav, AssamSourav और AssamGaurav अवार्ड जो है ये अवार्ड उन्होंने इसके बारे में मेंशन किया है। तो AssamBaibhav Award जो है highest civilian award of Assam, AssamSourav जो है सेकेंड हाईएस्ट और AssamGaurav थर्ड हाईएस्ट अवार्ड है। और जो भी अवार्ड विनर्स है आप यहाँ पे लिस्ट को देख सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा हम डिटेल में देखते हैं, आपको समझने में भी आसानी होगी यहाँ पे। तो ये आप देख सकते हैं तीनों ही जो मेडल है यहाँ पे, AssamBaibhav Award, then AssamSourav और AssamGaurav अवार्ड। तो ये तीनों मेडल जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, आसाम की एक जापी है यहाँ पे, और जो होलोंग ट्री है, स्टेट ट्री ऑफ आसाम, इसके पत्ते की नक्शा भी यहाँ पे है। इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो रतन टाटा जी को जो है AssamBaibhav Award मिला है। AssamSourav अवार्ड जो मिला है professor Kamalendu Dev Krori, doctor Lakshmanan S, professor Deepak Chand Jain, Shri Neel Pawan Barua एक फेमस आर्टिस्ट है आसाम के, और लवलीना बोरगोहाई जो ओलंपिक ब्रॉन्ज मेडलिस्ट है, ये भी आसाम से ही है और इनको इस बार टोक्यो ओलंपिक में जो है पिछले साल हुई थी यहाँ पे उनको ब्रॉन्ज मेडल मिला था। AssamGaurav अवार्ड जो लगभग तेरह लोगों को AssamGaurav अवार्ड मिला है। अलग अलग आप नाम यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ कुछ पर्सनैलिटीज यहाँ पे है। हेमप्रभा चुतिया जी है यहाँ पे, देन बसंत हजोरिका है यहाँ पे, अलग अलग कौशिक बरुआ है, बॉबी हजारिका है यहाँ पे, वुमेन एंटरप्रेन्योर है यहाँ पे। अलग अलग व्यक्ति के नाम आप देख सकते हैं। एग्जाम में आपको ऐसे नाम नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन स्पेशली अगर आसाम के कुछ भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप नाम को, कुछ कुछ नामों को एटलीस्ट याद कर सकते हैं। एटलीस्ट AssamSourav अवार्ड के विनर्स जो है इनके नाम भी आप याद कर लेंगे तो काफी होंगे। तो AssamBaibhav अवार्ड जो है ये basically highest civilian award in the state of Assam इसको माना जाएगा अब से। तो ये ऑफिशियली जो डिक्लेयर किया गया था chief minister doctor Himanta Biswa Sarma ji के द्वारा दिसंबर दो 2021। तो दिसंबर दो जो है इसको आसाम में असम दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि ये माना जाता है जो आहोम किंगडम है, अब डेफिनेटली आप लोगों ने नाम तो सुना ही होगा, लगभग 600 साल तक आसाम में इन्होंने राज किया था। तो ये आहोम किंगडम के जो फाउंडर है सुकाफा जी, तो ये जो है आसाम की जो लैंड में इन्होंने प्रवेश किया था 2 दिसंबर, तो इनके जो सम्मान में 2 दिसंबर को आसाम में आसाम दिवस मनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए ये अवार्ड जो है इसमें 5 लाख रुपए का कैश प्राइस मिलते हैं और जो भी विनर होते हैं AssamBaibhav, तो उनको throughout his life medical treatment जो है गवर्नमेंट ऑफ असम के एक्सपेंसेस में मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो अवार्ड हो गया, आपने देखा यहाँ पे जो मेडल है, यहाँ पे एक जापी जो है इसकी इमेज है जहाँ पे आसामीज स्क्रिप्ट में AssamBaibhav लिखा हुआ है और यहाँ पे जो है होलोंग टी जो है, जो स्टेट ट्री ऑफ असम माना जाता है, उसके पत्ते की भी इमेज आपको देखेंगे। तो जापी जो है कुछ इस प्रकार दिखती है, बहुत इसकी मान्यता है आसाम में। अलग अलग शेप, अलग अलग साइजेस या फिर अलग अलग जो है पर्पसेस के लिए इसको यूज किया जाता है। बहुत ही सम्मान दिया जाता है, इसको सर में पहना जाता है, काइंड ऑफ हैट जैसा होता है यहाँ पे। इसमें देखिए बारिश से बचने के लिए भी अलग जापी होते हैं ऐसे, जो अलग अलग पत्तों को बैम्बो के स्ट्रिप्स के साथ यहाँ पे बांध के इसको डेकोरेट किया जाता है। बहुत ही फेमस है, बहुत ही पॉपुलर है आसाम में। और ये जो स्टेट ट्री है आसाम के, होलोंग ट्री, आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े ट्रीज है यहाँ पे। आसाम कभी अगर आएंगे आपको ऐसे ट्रीज दिख जाएंगे। और इस पत्ते को, जो होलोंग ट्री के जो पत्ते होते हैं, कुछ इस प्रकार की दिखती है यहाँ पे। तो लगे हाथ थोड़ा सा हम लोग रतन टाटा जी, जिसको कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, सभी लोग जानते हैं इनके बारे में। जो बेसिकली एक फिलांथ्रोपिस्ट है, एक इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट है और फॉर्मर चेयरमैन है टाटा सन्स के। तो 1990 से लेके 2020 तक टाटा ग्रुप के वो चेयरमैन भी रह चुके हैं और फिर इसके बाद भी 2016 अक्टूबर से लेके फरवरी 2017 तक कुछ टाइम के लिए वो जो है इंटरिम चेयरमैन ग्रुप में भी मौजूद थे। 2008 में उनको पद्म विभूषण जो second highest civilian award of India और पद्म भूषण उनको मिला था 2000 सन में। पद्म भूषण जो है थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड और फोर्थ जो है पद्मश्री, तो दोनों से ही इनको नवाजा जा चुका है। हमारे भारत के बहुत ही जाने माने जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, टाटा ग्रुप जो है डेफिनेटली आप लोग उनके बारे में जानते ही होंगे। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding Assam Vaibhav award जो रिसेंटली टाटा ग्रुप के जो फॉर्मर चेयरमैन रतन टाटा जी को मिला है और उसके साथ AssamSourav और AssamGaurav भी इसके बारे में आसाम के जो गवर्नमेंट ने इस बार मेंशन किया। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज़्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज़्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।